आज अच्छानक आम आदमी पार्टी एक ऐसे विशे पर प्रेस कॉंफरेंस करने क्यों आई जिसमें वो हमेशा ये कहती रहे कि नहीं हम इंदू मुसल्मान में नहीं पढ़ना चाहते आज क्या हुआ आज भी रोहित भाई जो हमारी प्रेस कॉंफरेंस थी वो साथ तोर पे ये दिखाती है और सुबूतों के साथ ये दिखाती है कि आज भाजपा के राज्य में ग्रह मंत्री अमिट शाजी जहां पे होम मिनिस्टर है जिनको पुलीस डिरेक्ली रिपोर्ट करती है उस राज्य में ना हिंदू सुरक्षित ना मुसल्मान सुरक्षित ना सीख सुरक्षित ना इसाई सुरक्षित और आज हालत ऐसी आ गई है और अगर आप पीडित की और जिस विक्ति के हम बात कर रहे हैं रिंकु शर्माजी जिनकी जान चली गई उनके परिवार वालों का बयान सुने तो वो बता रहे हैं कि कही ना कहीं जैष्टी राम का नारा लगाने वाले रिंकु चर्मा जी के हत्या हुई है और क्योंकि जैष्टी राम का नारा उन्हें लगाया तो क्या ये दि देखने आ अगए हैं रह गए हैं हमें कि भारती पार्टी को वोट देखा है दिल्ली की जंता ने केंदर में सरकार उनकी बनवाई ग्रहमंतरी अमिछा जी जो देश के ग्रहमंतरीयां जिनको दिल्ली पुलीस डिरेक्ली रिपोर्ट करती है उनके फुत्ते ओए जो जैश्री राम कह रहा है उसकी हद्य हो रही है और अभी त जितियां ऐसे हो गही है कि हम अपने देश में जैश्री राम का नारा में बुलंद कर देश है। कोई भी धरम का विक्ति सुरक्षित नहीं है और यह जो कानून विवस्था का मसला बनता जा रहा है इस पर भाजपा को जवाब देना चाहिए अभी लेते हैं जवाब प्रियम शुक्ला जी से अमिश्शा आपने का बंगाल में हाला कि आज थोड़ी दिर पहले वो सदन में बयान दे रहे थे उस पर छेवेजम बहस भी करने वाले हैं जो बयान उन्होंने दिया आपने का वो बंगाल में चुनाप परचार कर रहे हैं उसके घर नहीं गए केजरिवाल जी तो दिल्ली मे अपको मैंने वादा कर दिया पुछूआ मैंने पूछा क्या केजरिवाल जी उनके घर हुआ हैं आपने वादा किया तो मैं आपकी वादे की पूरी इजब करता हूं समान करता मीष्जार्वाल जवाब दे देता हूं आम आदमी पाटी की शेत्रिय 나오는 बैदाइक और आम आदनी पार्टी की सभी पार्टी की तक तमाम नेता, उनके घर पे तब से बैठे हों हैं, राखी बिडलाजी हमारी वहां की लोकल मंगोल पूरी की विधायक हैं, वो उनके घर पे बैठी हैं, पूरी फैमिली को आर्थिक मदद से लेकर उनको एमोशनल सपोर्ट तक दे रही हैं, पूरी पार्टी पीडित परिवार के साथ खड़ी है, लेकिन जहां तक कानूनी मसले की बात है, कानून ववस्था, सीधा ग्रह मंतर आले के अंडर आती है, और मैं आज पूछना चाहता हूं कि ग्रह मंतरी कहा है, अगर आपको ये मामला लगता है, कि इसका म जिसमें वो दादरी तक चले गए थे अखलाक के घर, अपने शहर में, अपने इलाके में जहां के वो मुख्यमंतरी हैं सर, वहां उनको जाने का टाइम नहीं मिल रहा क्या, आप ही को भेज देते चलिए, अगर भारती जनता पार्टी के शासन में और बीजे पी की पुलीस सर, ये बात तो आप तब से कह रहे हैं, जब आप चुनाव भी नहीं लगना चाहते थे, आपकी राजमिती की दुकान भी नहीं खुली थी, मेरा सवाल ये है कि संबेदना जताने के लिए आपको दिल्ली पुलीस हाथ में चाहिए क्या, किसी के घर जाके दुख जताने के अफसोर जताने के लिए, कि मैं मुख्यमंत्री हूँ, मैं आपके घर आया हूँ, क्योंकि उनको हमने जाते देखा है पहले कई घरों में, रागवी, क्या वो कई घरों में नहीं गए हैं पहले, गए हैं ना, तो यहां जाने में उनको क्या शर्मिंदगी हो रहे हैं, ये प क्या उनको ये लग रहा है कि वहां कोई ये ना कह दे कि एक करोण का चेक इसके लिए भी दो, जैसे बाकी जगा देखे आया हैं ये जाना आदमी पार्टी की वहां की शेतरी विधायक और पूरी पार्टी उनके घर पर ही बैठी हुई है, पूरी मदद दे रहे हैं, ये सा इक्ति आमनों का रहे हैं नमें हूँ अंजडिया आप इज को पसंद आया होगा, ले इस खपरों के लिए यो ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले